C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तु थैकारेक्रम भोजन के घटक हलो बच्चो, जैसा आप सभी जानते हैं कि हमारे जीवन का मूल आधार है भोजन अगर पेट में भोजन ना हो तो कुछ भी अच्छा नहीं लगता, है ना? जैसे किसी भी गाड़ी को चलाने के लिए इंधन की जरुरत होती है, उसी तरह इस शरीर को चलाने के लिए हमें जिस उर्जा की जरुरत होती है, वो हमें भोजन से मिलती है लेकिन आखिर भोजन में ऐसे काउन काउन से घटक होते हैं जो हमारे शरीर को उर्जा भी दें पोशित भी करें और बीमारियों से भी बचाएं तो आओ इन्हें जानने के लिए चलते हैं बूझो और पहली के घर और सुनते हैं उनकी संगीत मैं बातचीत बूझो और पहली करने पहुचे भोजन दाल चपाती बैंगन चावल अब खाएंगे ये दोजन खाने में थी मिर्ची थोड़ी चटक जिसको खाकर बूझो की आखे गई मटक खाने में थी मिर्ची थोड़ी चटक जिसको खाकर बूझो की आखे गई मटक पहली को ये देख आया बड़ा मजा बोली वो बूझो से ये है मुझे परिशान करने की सजा मा के आते ही गया दोनों का ध्यान पटक मा ने पूछा जानते हो क्या भोजन के घटक मा के आते ही गया दोनों का ध्यान पटक मा ने पूछा जानते हो क्या भोजन के घटक तभी तपाक से बोली पहेली हाँ, कार्बोहाइडरेट और प्रूटीन का तो है मुझे पता बाकी के नात है मुझे, आप ही दो हमें बता मा बोलती, इससे पहले बूचों ने पहेली पर तंज गसा और हसते हुए बोला, भोजिन का एक महत्व पून घटक है, वसा दोनों की तना तनी देख, मा ने प्यार से दोनों को समझाया चलो, सभी साथ में समझते हैं, जो तुम दोनों ने अभी नहीं बतलाया विटामिन और खनिज लवन का है, अपना भी पोशक मूल्य रूख शांच और जल है, बोजन के घटक अमूल्य पूझो और पहली करने भोचे भोजन, ताल चपाती बैंगन चावल अब खाएगे गे दोजन पूजो और पहेली करने पहुचे भोजन दाल चपाती बैंगन चावल लब खाएगे ये दोजन तो बच्चो सुना आपने की भोजन के कितने सारे घटक मिलकर हमारे शरीर को स्वस्थ रखने में सहायक होते हैं ये सभी घटक हैं कार्गो हाइडरेट, प्रोटीन, वसा, विटमिन, खनिज लवन, आहारी रेशा और जल तो जब इन सभी को उचित मात्रा में हम लेते हैं तो उसे संतुलित आहार कहते हैं तो अब हमें आशा है कि जब भी आप खाना खाएंगे, बूजो और पहेली की इस जानकारी को जरूर याद करेंगे अभी आपने सुना कारेक्रम भोजन के घटक चौधरी तथा प्रस्तुती C.I.E.T.N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत